Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ स्लीव की डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो हम यहाँ पर स्लीव की कटिंग कर लेते हैं। इसके लिए मैंने चंदेरी का फैब्रिक लिया है। फैब्रिक के यहाँ पर मैंने दो पीस लिए हैं। इसे हम सेंटर से फोल्ड करेंगे। ये फैब्रिक अब फोर लेयर में हो गया है। फैब्रिक की विड्थ यहाँ पर मैंने ली है साढ़े सात इंच। जितना भी आर्मोल होगा उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे और लेंथ यहाँ पर मैंने रखी है दस इंच। नौ इंच तैयार रहेगा और एक इंच सिलाई मार्जिन। तो यहाँ पर ओपन वाली साइड से तीन इंच पर मार्क करेंगे। स्लीव राउंड के लिए पाँच इंच पर मार्क करेंगे, चार इंच तैयार रहेगा और एक इंच मार्जिन। अब इन दोनों निशानों को मिला लेंगे। अब यहाँ से स्लीव का शेप ड्रॉ कर लेंगे। इसी मार्किंग पर स्लीव की कटिंग कर लेंगे। स्लीव को ओपन करके रखेंगे और आधे इंच अंदर से फ्रंट आर्मोल के लिए डीप कटिंग करेंगे। स्लीव की कटिंग यहाँ पर हो गई है। अब हम इसकी स्टिचिंग देखेंगे। डिज़ाइन के लिए यहाँ पर मैंने एक सीधी पट्टी ले ली है। पट्टी की चौड़ाई है साढ़े तीन इंच और पट्टी की लंबाई जो हमने स्लीव राउंड रखा है उससे एक इंच एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पर इसी के बराबर मैंने एक पेस्टिंग पेपर ले लिया है। पट्टी के रॉन्ग साइड में पेस्टिंग पेपर को पेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पेस्ट कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने पतली वाली gota lace ली है। इसको हम पट्टी के ऊपर इस तरीके से क्रॉस में रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। gota lace अटैच करते समय सिलाई सेंटर में न लगाकर gota lace के दोनों तरफ किनारे पर सिलाई लगाएंगे। ऐसा करने से ये gota lace साइड से उठी उठी सी नहीं लगेगी और सेट रहेगी। इसी तरीके से पूरे ही पट्टी में क्रॉस में gota lace को अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर एक तरफ हमने gota lace को तिरछे में पट्टी पर लगाकर अटैच कर लिया है। इसी तरीके से पट्टी को घुमाते हुए रखेंगे और दूसरी तरफ भी तिरछे में gota lace को लगाकर अटैच कर लेंगे। गोटा अटैच करने के बाद पट्टी के दोनों तरफ साइड से जो भी एक्स्ट्रा लेस या फिर फैब्रिक है उसे हम कट करके अलग कर लेंगे। अब इस पट्टी को स्लीव के साथ अटैच करेंगे तो पट्टी की सीधी वाली साइड पर स्लीव की रॉन्ग साइड रखेंगे, यानी कि पट्टी की सीधी वाली साइड और स्लीव की रॉन्ग वाली साइड को मैच करते हुए रखेंगे और किनारे पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेंगे। अब इस पट्टी को स्लीव के राइट साइड में यानी कि सीधी तरफ पलट लेंगे और किनारे पर टॉप स्टिच लगाएंगे।
अब दूसरी तरफ से इस पट्टी को आधे इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाते हुए स्लीव के साथ इसे अटैच कर लेंगे। अब साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे दोनों ही तरफ से। तो यहाँ पर ये ब्यूटीफुल सी स्लीव बनकर रेडी हो गई है। इसी तरीके से मैंने दूसरी स्लीव को भी रेडी कर लिया है। तो ये है स्लीव का final look. Thank you for watching this video.